रफ्तार न्यूज मैं हूं आपके साथ देव सिंह। लगातार हम आपकी कवरेज दिखा रहे हैं। हम इस समय मौजूद हैं उत्तरी पश्चिमी Delhi के Shahbad dairy D block mother dairy के पास, और ये एक बारात घर है। बारात घर में जूडो अकेडमी चलती है। अपेक्स जो जूडो अकेडमी है, हम वहाँ पहुँचे हुए हैं। हमारे साथ बच्चे हैं कुछ, हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे उनकी क्या क्या समस्या है, क्या कहना चाहते हैं, क्या नाम है उनका। क्या नाम है बच्चे आपका?
मैम रानो। रानो।
रानू जी, क्या आपकी प्रॉब्लम है, क्या समझ, क्या कहना चाहते हो?
हमारे मतलब हम ना ढंग से मतलब प्रैक्टिस नहीं कर पाते ना हमारे यहाँ मैट है ना पा, पानी की भी दिक्कत है। ये ग्राउंड नहीं है मतलब हम भाग नहीं पाते इसमें।
जी आप बताइए।
रनिंग नहीं ले पाते हम ढंग से।
हमारे यहाँ ना मतलब जगह की कमी है और हम मतलब ढंग से कर नहीं पाते हैं। बहुत।
आप बोलिए।
सर वॉशरूम में लाइट नहीं है, पानी की सुविधा नहीं है। सर बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, मैट्स भी ख़राब हो रहे हैं, है तो पर ख़राब हो रहे हैं।
तो क्या लगता है आपको, जैसे आप लोग करते इतने काफ़ी सारे बच्चे हो जाते हैं, उसकी समस्याएं कौन सुलझाता है, कौन करता है आपको, मतलब इतना खर्चा पानी कैसे होता है ये?
सर खर्चा पानी तो सर भैया ही उठाना, भैया और दीदी को ही उठाना पड़ता है सर हमारा भी। वो सर बस।
ठीक है, आप बताइए।
सर हमारे भी मैट ना ख़राब हो रहा है और ना हमको जूडो सीखने से ना तो सही से हो नहीं पाता हमारे।
हाँ, हमारे साथ और भी मौजूद है। क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम राम बाबू है।
राम बाबू जी, आप बताइए आपकी क्या दिक्कत है, क्या परेशानी है?
सर मेरी दिक्कत है, फैमिली की दिक्कत है, जो आर्थिक है। लॉकडाउन के बाद घर वालों की जॉब छूट गई, भाई की जॉब छूट गई थी, इस कारण से मेरे को पार्ट टाइम जॉब करनी पड़ी चार महीने। चार महीने बाद मैं कम बैक हुआ हूँ। और पहले भी फैसिलिटी इतनी सही नहीं थी और अभी भी है ही नहीं।
आप किस किस चीज़ में खेल चुके हो?
सर मैं नेशनल तक खेला हूँ मैं।
हाँ।
तीन, दो तीन नेशनल खेले मैंने जहाँ तक।
हाँ।
और सर डाइट की कमी की वजह से मेरे को छोड़ना पड़ा, कम बैक करना पड़ा, मतलब चार महीने तक। मैं सर ये कहूँगा कि गवर्नमेंट मतलब वोट लेने सभी आते हैं, जैसे डिप्टी चेयरमैन हो गया, विधायक है, सब बोल के चले जाते हैं, हम ये करेंगे ये करेंगे, वादे करते हैं, कोई निभाता नहीं है सर।
स्थानीय बच्चे हमारे साथ मौजूद हैं, हमने उनसे बातचीत करी है, लेकिन उनकी कुछ आर्थिक समस्या हैं, जैसे परिवार को लेके और उनकी को लेके, लेकिन उनकी समस्याएं दूर नहीं कर पा रहे और उनको चाहे निगम पार्षद हो, चाहे एमपी हो, चाहे विधायक हो, लेकिन लगातार जैसी कुछ ढाई सौ तीन सौ बच्चे हमेशा दो शिफ्ट में चलते हैं, लेकिन इनको कोई सपोर्ट नहीं है, चाहे वो Delhi सरकार हो चाहे केंद्र सरकार हो। ऐसे में ये महीना सालाना चाहे इनको कुछ भी लाना हो, यूनिफॉर्म से लेके या मैट को लेके, या अपने पैसे इकट्ठे करते हैं सौ दो सौ रुपये, उससे इकट्ठे करने के बाद वो अपने लेके आते हैं। लेकिन ऐसी क्या वजह है, लेकिन ये जो बच्चे मैं आपको दिखा रहे हैं यहाँ से लेके वहाँ तक, ये सभी इंटरनेशनल खेले हुए हैं, जो कोई जूनियर है, कोई सीनियर है, कोई जूनियर है। लोगों का क्या कहना है, हमारे साथ आपने देखा, हमने कोच से भी बात करी, उनका भी यही कहना है कि हमारे को किसी तरह की सपोर्ट पर ही नहीं है। रफ्तार Delhi से।
उत्तरी पश्चिमी Delhi के शाहबाद डेयरी में पिछले सात वर्षों से चल रही ओपोक्स जूडो अकादमी छोटे बच्चों से लेकर युवाओं तक राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ियों को तैयार करती है। आपको बता दें कि सरकार व खेल प्राधिकरण द्वारा कोई भी सहायता नहीं मिलने के बावजूद भी अकादमी के कोच बबलू काजल व ताइक्वांडो के कोच गौरव शर्मा द्वारा लगभग 250 खिलाड़ियों को निशुल्क कोचिंग दी जा रही है। अकादमी के कोच बबलू ने रफ्तार न्यूज को बताया कि अकादमी से हर वर्ष 8 से 10 खिलाड़ी राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मेडल जीतकर Delhi व अपने देश का नाम रोशन करते हैं, लेकिन फिर भी सरकार द्वारा अकादमी का कोई भी सुविधा नहीं दी जा रही है। अकादमी में जूडो के साथ साथ ताइक्वांडो की भी ट्रेनिंग दी जाती है ताकि खिलाड़ी अपनी आत्मरक्षा स्वयं करने में सक्षम रहे। हम आपको बताते चलें कि जिस तरीके से यहाँ पर उत्तरी पश्चिमी Delhi के शाहबाद डेयरी में देखने को मिल रहा है कि आप भी देखकर खुश हो जाएंगे कि यहाँ जो खिलाड़ी हैं, नए युवा हैं, बच्चे हैं, उनको यहाँ ताइक्वांडो इस तरीके से जूडो कराटे हर तरीके से प्रैक्टिस कराई जाती है, जिससे बड़े स्तर पर भी उन बच्चों को, उन खिलाड़ियों को भेजा जाता है जो गोल्ड मेडल लेकर अपने देश का नाम रोशन करते हैं। वहीं अगर हम सरकार की बात करें तो सरकार से कोई भी ऐसा लाभ नहीं मिल पा रहा है। अब देखना होगा कि आखिरकार जो एकेडमी चलाई जा रही है उसमें कितना वो है। आप ये खुद भी सुन सकते हैं, जो उन्होंने बताया उसके उस पर आप खुद सुनिए और देखिए कि आखिरकार ऐसा क्या है जो यहाँ पर छोटे बच्चों से लेके और बड़े खिलाड़ियों तक तैयार किए जाते हैं। उसके बाद में इन बच्चों को बड़े-बड़े उसमें भेजा जाता है, जहां पर ये बच्चे देश का नाम रोशन करते हैं।
Delhi से लेकर बाहर तक ये खिलाड़ी जीत कर आते हैं, गोल्ड मेडल लेकर आते हैं, जो देश की राजधानी का ही नहीं बल्कि पूरे देश का नाम रोशन करते हैं। सुनिए क्या कहा।
सर यहाँ पे मतलब जो गरीब बच्चे कर सकते हैं वो मतलब जो अमीरों के बच्चे हैं वो नहीं कर सकते सर।
कितने बच्चे यहाँ ट्रेनिंग लेते हैं?
यहाँ मतलब ढाई सौ से तीन सौ तक बच्चे हैं यहाँ पे।
इनकी फ्री ऑफ कॉस्ट है सबकी।
फ्री ऑफ़ कॉस्ट है सर।
तो समस्या क्या है आपको? क्या मतलब किन चीज़ों की आपको कमी यहाँ महसूस होती है कि बच्चों के लिए ये चीज़ें हो जाएं तो देश का एक सुनहरा भविष्य उजागर हो सके?
सर यहाँ पे मतलब हमें स्पेस की प्रॉब्लम है और गद्दों की। ना हमारे पास गद्दे हैं, गद्दे ऐसे हैं हमारे पास जो ख़त्म हो चुके हैं बिल्कुल ही।
यहाँ जो शासन प्रशासन है, विधायक है, निगम पार्षद है, उनसे कभी आपने गुहार लगाई है इस बात की कि भाई हमें कुछ इस टाइप का सपोर्ट किया जाए?
मैंने राइटिंग में भी लिख के दे रखा है और मतलब कोई कार्रवाई नहीं होती सर। बस वो कहते दिलासा देते रहते हैं कि हाँ करवा देंगे, बजट नहीं आया हमारा, बजट पास नहीं हुआ है, ऐसे ही बोलते रहते सर।
क्या होगा, जूम हो गया?
हो गया अपने आप। रात लग गया रोक रखी होगी। आपको किसी प्रकार की कोई मदद नहीं मिल रही। कितने दिन पहले आपने लिखित में कोई ज्ञापन दिया था?
मैं सर तीन महीने हो गए आज। तीन महीने बाद
कितने दिन से आप ये संस्था चला रहे हैं यहाँ पर?
ये मेरे को आठ नौ साल हो गए संस्था चलाते हुए सर। मेरे पास इंटरनेशनल बच्चे भी हैं और मतलब नेशनल में हर साल पाँच या सात मेडल हमेशा आते हैं सर, हर साल।
तो गवर्नमेंट जब इतने टैलेंट आप यहाँ से निकाल कर नेशनल स्तर पर और इंटरनेशनल स्तर पर दे रहे हो, तो क्या आपको जो फेडरेशन है, भारत की जो फेडरेशन है, जूडो फेडरेशन है, उसकी तरफ से कोई सहायता के लिए आपने कुछ नहीं हो?
कोई सहायता नहीं सर। वो कहते हैं मतलब आएंगे बोल देते हैं और फिर कोई सुनवाई नहीं होती सर।
अभी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं काज, कैसे आप हैंडल करते हो? मतलब क्या इनके अंदर क्या हुनर है जो आपकी बातों को ये कैच कर लेते हैं? किस टाइप से आप इनको हैंडल करते हो छोटे बच्चों को?
छोटे बच्चे को वो तो खुद उनके माइंड से फ्री ऑफ माइंड होते हैं तो उनको कुछ भी अगर समझाते हैं तो ईज़िली समझ लेते हैं वो। इसलिए ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती उन बच्चों को ट्रेंड करने के लिए हमें।
अच्छा, ये बताइए कि 200 से 250 बच्चे यहाँ पर कार्य करते हैं, क्या एक ही शिफ्ट में आते हैं या अलग अलग शिफ्टों में आते हैं ये सारे?
हाँ जी सर। सर दो शिफ्ट है।
दो शिफ्ट हैं। तो इसमें पेरेंट्स कितना सहयोग करते हैं आपको?
हाँ जी सर। सर पेरेंट्स भी इसमें सपोर्ट करते हैं हमें, वो अपने बच्चों को यहाँ पे हमें छोड़ के जाते हैं। फिर छुट्टी में जब पेरेंट्स आते हैं तभी हम उनके बच्चे को यहाँ पे अलाउ करते हैं जाने के लिए, वरना नहीं करते हैं।
ऐसी संस्था
बिल्कुल आया है सर, बिल्कुल आया टैलेंट नज़र नज़र आया है मेरे को। बच्चों में बच्चे काफ़ी मेहनती हैं और कर सकते हैं ये आगे भी मेरे को इनमें सर कच्ची मिट्टी है, जैसा हम तराशना चाहें वैसे तराश तरस जाएंगे ये।
आपने कहाँ से शुरू किया था टाइक्वांडो, अपने बारे में बताइए कुछ।
मैंने मैं केंद्रीय विद्यालय में पढ़ा हूँ और मैंने छठी क्लास में शुरू करा था टाइकोंडो। जब मैं केंद्रीय विद्यालय में छठी क्लास में Delhi रोहिणी सेक्टर आठ में था, वहाँ पर शुरू किया था मैंने।
तो कहाँ कहाँ आपने रिप्रेजेंटेशन किया? भारत की तरफ से भी आप बाहर खेलने गए हो, तो कहाँ पे गए थे आप खेलने के लिए?
मेरा मैं साउथ कोरिया गया हूँ, वर्ल्ड यूनिवर्सिटी चैम्पियनशिप खेलने गया था। तो वहाँ पर मैंने दो फाइटें निकाली ऑस्ट्रेलिया और थाईलैंड के साथ। उसके बाद मैं कोरिया से हार गया था।
देखिए कर रही है दस साल में आप कहाँ कहाँ खेल के आए हैं?
मेरे को दस साल हो गए जूडो करते हुए। मैंने दस साल में कम से कम तीस चालीस नेशनल खेल चुकी हूँ मैं।
तीस चालीस नेशनल खेल चुके हो।
हाँ। हम्म।
तो अभी आगे मतलब भारत के लिए खेलने के लिए जो
नहीं, मैं भारत के लिए नहीं खेल के आ पाई, लेकिन मैंने इंडिया कैम्प अटेंड करा है। मैं करती हूँ प्रैक्टिस।
तो क्या कमी रह गई थी, कहाँ क्या कमी नजर आई हमने?
बस वही डाइट की प्रॉब्लम रह जाती है थोड़ा, यहाँ पर थोड़ा एरिया थोड़ा है नहीं ना इतना अच्छे से, फैसिलिटी नहीं मिल पाती।
तो परिवार की आर्थिक स्थिति आपके सामने आई है।
हाँ, मेरी आर्थिक स्थिति जो परिवार की है वो इतनी अच्छी नहीं है। मैं खुद ट्यूशन पढ़ाती हूँ, बच्चों को पढ़ाकर जो मिलता है उससे अपना चलाती हूँ अपना।
आपका क्या नाम है? जी, जी कितने दिन से आप यहाँ सीख रहे हो?
सर छः साल हो गए।
कैसा लग रहा है आपको यहाँ कोचिंग लेने में? क्या मतलब आपका क्या आपके अंदर एक सोच पैदा हुई कि मैं जूडो ही करूँगी, क्या मकसद था आपका सीखने का?
सर जब स्टार्टिंग में मैं यहाँ पर आई थी तो हमारे गुरुजी हैं, उन्होंने हमसे बिना फीस अटेंड किए ही हमें यहाँ पर जूडो सिखाया है और आज जो भी हम उन्हीं की बदौलत हैं। इन्होंने हमें एक बारी इंडिया रिप्रेजेंट करवाया है।
अपने स्कूल की तरफ से भी कभी खेलने गए हो आप? स्कूल कॉलेज की तरफ?
जी, नेशनल भी खेले हैं हमने।
चलिए ठीक है। आपका क्या नाम है जी?
सर मेरा नाम विशाल है।
विशाल जी, कितने दिन से आप जूडो सीख रहे हो?
सर मेरे को तीन साल हो गए जूडो करते हुए।
तीन साल हो गए।
Yes sir.
उस क्या मतलब क्या सोचकर आपने जूडो स्टार्ट किया, भाई मेरे लिए ये खेल सबसे बढ़िया है?
Sir सर एम होते हैं उसको सेट करने के लिए कि हाँ ये हमने सेट किया है एम, उसके बाद हम उसको पाने के लिए, देश को रिप्रेजेंट करने के लिए, देश को रिप्रेजेंट करने का मौका मिले सर, यही सपना है।
आगे क्या सपना है आपका? देखिए अब मैं आपको बता दूं कि।